आपका मैथमेटिक्स पॉइंट में स्वागत है और अभी जो हम लोग का जो सीरीज चल रहा है वो चल रहा है volume two NCERT exercise seven point three four class twelve के लिए, जिसमें कि हम लोग लेक्चर वाइज जो है क्लास कर रहे हैं। इट मीन्स कि लेक्चर वन से लेके लेक्चर फोर तक आपका सेवन पॉइंट टू तक कंप्लीट हम कर दिए हैं। इसके जस्ट बाद जो है हम लोग का स्टार्ट होगा lecture five volume two exercise seven point three NCERT और हम बोले हैं कि वीडियो जो है आपका अपलोड होते जाएगा और बीच में जो है कोशिश करेंगे कि आपका वॉल्यूम वन का भी सीरीज हम स्टार्ट करें और इसको आप जो है प्ले लिस्ट में जो है सीक्वेंस वे में दिया रहेगा, तो आप देख सकते हैं। और प्लस एक चीज़ और बोलना था कि वीडियो को एटलीस्ट जो है जो आपके मित्र हैं जिनको किसी कारणवश जो है ऑफलाइन की एजुकेशन नहीं हो पा रही है तो उसको आप बिल्कुल शेयर कीजिए, बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। और इसके जस्ट बाद हम लोग जो है 15 नवंबर के बाद एक क्रैश कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं जो कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम से होगी, जिसमें कि हम लोग लगभग 10 से 15 जो है सेट प्रैक्टिस करेंगे 2009 से लेके 2021 तक टिल प्रत्येक ऑब्जेक्टिव चैप्टर वाइज डिस्कशन किया जाएगा। और पुनः जितना इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो 30 से 35 दिन में कोशिश करेंगे कि आपका क्लास कंप्लीट हो जाए। तो तो धन्यवाद, आगे हम लोग बढ़ते हैं। इसके लिए वॉल्यूम टू के लिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 7.3। इससे पहले हम लोग 7.2 कंप्लीट किए। अब देखिए ये क्या है सवाल कि जिस देखिए जैसे क्वेश्चंस दिया है आपके पास क्या है कि sine square two x plus three, ध्यान से देखिएगा इसको, साइन स्क्वायर मेरे पास कितना है तो two x plus three into कितना है d x, sorry two x plus five है तो कोई दिक्कत नहीं, थ्री फाइव की जगह थ्री हम लिखते हैं। अब याद रखिएगा पिछले क्लास में हम बताए थे कि दो का ही इंटीग्रेशन संभव है, एक सेक स्क्वायर और दूसरा कॉसेक स्क्वायर। बाकी अगर स्क्वायर रहेगा तो इसको हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। दैट मीन्स कि साइन स्क्वायर अगर एक्स रहता है तो इसको हम लिखेंगे, पिछले वीडियो में भी बताए थे कि one minus cos two x by two. यही चीज अगर कॉस स्क्वायर एक्स रहे तो हम इसको लिखेंगे one plus cos two x बटे टू। तीसरा में यदि टेन स्क्वायर एक्स रहे तो हम इसको लिख सकते हैं sec square x minus one, और फिर अगर कॉट स्क्वायर एक्स रहे तो हम लिखेंगे cosec square x minus one. थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अगर ये चीज़ रहे साइन क्यूब के फॉर्म में रहे तो साइन क्यूब एक्स का होता है इसका दो फोर एक सॉरी यही होता है three sine x minus sine three x अब बाय क्या होता है फोर। इसके बाद अगर लिखा रहे कॉस क्यूब एक्स तो इसका फॉर्मूला होता है three cos x plus cos three x अब बाय फोर। पहले इतना तक हम लोग जो फॉर्मूला का यूज़ है कर लेते हैं, इसके बाद जो भी प्रॉब्लम आएगा तो हम लोग पुनः जो है आगे बढ़ेंगे, फॉर्मूला लिखेंगे। देखिए साइन स्क्वायर मेरे पास कितना है तो टू एक्स प्लस थ्री है, तो हम इसको लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का क्या होता है one minus cos two x, तो one minus cos two x के जगह कितना है तो टू एक्स प्लस थ्री और डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा दो, और होल का क्या हो जाएगा तो डी एक्स हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं एक बटे दो को बाहर करते हैं और फिर इंटीग्रेट करते हैं डी एक्स गुना वन, तो डी एक्स माइनस कॉस दो से गुना करेंगे तो दो दुना चार एक्स और प्लस दो तिया छः इंटू डी एक्स। तो हम इसको क्या लिखेंगे एक बटे दो डी एक्स का जानते हैं एक्स होता है और कॉस का होगा sine four x plus six, x के साथ मल्टीपल है फोर तो फोर और प्लस कितना हो जाएगा सी। यहीं तक मेरा क्लियर हो गया। कॉस वाला भी रहेगा तो सेम इसी तरह बनेगा। दो नंबर रुक जाइएगा, दो से हाँ दो से पहले जो है एक फॉर्मूला बेस है तो हम लोग पहले तीन कर लेते हैं, फिर दो तीन और चार का एक ही फॉर्मूला मेंशन कर देंगे। देखिए दो नंबर सवाल क्या बोल, तीन नंबर सॉरी तीन नंबर में सवाल क्या दिया है तो साइन क्यूब दिया है टू एक्स प्लस वन। ध्यान से देखिएगा sine two x plus one दिया साइन क्यूब। अब देखिए साइन क्यूब का फॉर्मूला क्या लिखे हैं three sine x minus sine three x, तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा कि थ्री साइन एक्स के जगह लिखेंगे two x plus one minus sine three x के जगह लिखेंगे टू एक्स प्लस वन और डिवाइडेड बाय क्या लिखेंगे फोर और इंटू मेरे पास क्या हो जाएगा तो डी एक्स होगा। अब देखिए इंडिविजुअली अगर सेपरेट करते हैं तो तीन बटे चार को बाहर करते हैं, ये हो जाएगा sine two x plus one into d x minus एक बटे चार बाहर साइन तीन दूना छः x plus three into d x. तो ऑब्वियसली है कि हम लिखेंगे तीन बटे चार साइन का क्या लिखेंगे minus cos two x plus one और एक्स के साथ मल्टीपल है टू, तो डिवाइड हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा वन बटे फोर साइन का चूंकि माइनस कॉस होता है इसलिए माइनस माइनस प्लस करें cos six x plus three और डिवाइडेड बाय क्या होगा छः प्लस सी। यही आपका आंसर हो गया। अब आते हैं हम लोग दो नंबर सवाल में, ध्यान से देखिएगा दो नंबर सवाल में क्या बोल रहा है कि इंपॉर्टेंट है कि कॉस है कितना तो two x into Cos four x into cos six x और डी एक्स। ये सवाल देखिएगा अस्थिर से, देखिए कॉस टू एक्स है, कॉस फोर एक्स है, कॉस सिक्स, तीनों है यू वी डब्ल्यू. चूंकि इंटीग्रेशन you V W संभव नहीं है, अगर तीनों त्रिकोणमिति ही फॉर्म हो तो इसका हम चार फॉर्मूला आप लिख देते हैं और आपको ये बेनिफिट होगा कि इसके अलावा अगर कोई दूसरा भी प्रॉब्लम दो का रहेगा तो आपसे बन जाएगा। फर्स्ट फॉर्मूला होता है two sine A into cos B, इसका फॉर्मूला हम लोग जानते हैं sine A plus B plus sine A minus B. एक फॉर्मूला ये हो गया, ये साइन लिखे हैं। दो नंबर में, ये वन नंबर, दो नंबर में है, अगर पहले two cos A into sine B रहेगा तो हम लिखेंगे sine A plus B minus हो जाएगा sine A minus B. Third number formula में होगा two cos A into cos B, ये हो जाएगा cos A plus B plus cos A minus B. और फोर्थ नंबर में फॉर्मूला में क्या है, two sine A into sine B, इसका फॉर्मूला होगा cos A minus B minus cos A plus B. ये चार फॉर्मूला आप ध्यान में रखिएगा, आपको बेनिफिट मिलेगा। अब आते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखिए कॉस टू है, फोर है, सिक्स है, कोई दो को एक साथ लिखिए, तो हम लोग कोई भी दो को एक साथ लिख लेते हैं, cos two x into cos four x को एक साथ लिखें, इसको भी आप रख सकते हैं, इससे कोई बड़ा तर्क नहीं है, cos six x into two x. अब इसमें क्या करते हैं कि दो से गुना कर देते हैं और दो से भाग लगाते हैं। इससे क्या होगा कि एक फॉर्मूला बन जाएगा, एक बटे दो, ये एक बटे दो को बाहर किए इंटीग्रेशन। देखिए two cos A into cos B खोजिए, two cos A into cos B, तो फॉर्मूला क्या होगा, कॉस ए प्लस बी, एक जगह क्या है two x plus four x, बीच में plus cos A minus B, तो ये हो जाएगा two x minus four x, इसके साथ मल्टीपल मेरे पास कितना दिया है तो cos six x into d x. अब देखिएगा इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एक बटे दो उधर का लिख देते, कॉस चार प्लस दो होता है छः और यहाँ पर माइनस, तो इसको इससे गुना कीजिए, इंटीग्रेट करेंगे तो कॉस गुना कॉस हो जाएगा कॉस स्क्वायर सिक्स एक्स, बीच में इंटू डी एक्स कर देते हैं, बीच में प्लस, फिर देखिए कॉस माइनस थीटा होता है प्लस कॉस थीटा, तो cos two x into cos six x और क्या हो जाएगा डी एक्स। चूंकि हम लोग जानते हैं कि कॉस माइनस थीटा ये होता है कितना, तो प्लस कॉस थीटा। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, दो से गुना पुनः और दो से क्या कर देते हैं भाग लगा देते हैं। और हम लोग अभी जस्ट पढ़े हैं कि कॉस स्क्वायर थीटा इसका फॉर्मूला होता है one plus cos two theta बटे टू, थीटा रहे एक्स रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो हम लोग लिखेंगे हाफ, इधर लिखेंगे integration of one plus Cos two theta theta की जगह सिक्स एक्स है तो छः दुना कितना हो जाएगा? बारह एक्स बटे टू इंटू क्या हो जाएगा? डी एक्स बीच में plus two cos A into cos B, अभी जस्ट फॉर्मूला पढ़े थे, cos A plus B two x plus six x plus cos A minus B two x minus six x into कितना लिखते हैं? डी एक्स और डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा? टू। अब हम इसको लिखेंगे एक बटे चार, चूंकि दोनों में बाहर हो जाएगा, इंटीग्रेट कीजिए तो ये होगा डी एक्स बीच में प्लस कॉस बारह x into d x plus cos छः दो आठ एक्स डी एक्स बीच में प्लस कॉस माइनस थीटा तो कॉस थीटा हो जाएगा, तो cos four x into d x. अब इसको आगे बढ़ते हैं, वन बटे फोर डी एक्स का हो जाएगा एक्स, कॉस का होगा sine twelve x divided by twelve plus sine cos का sine eight x divided by eight plus cos का हो जाएगा sine four x divided by four, अब बीच में प्लस क्या हो गया सी। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल था, इसको एकदम से रिलैक्स होके देखिएगा और उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ ही गया होगा। एकदम से धीरे धीरे हम बता रहे हैं। देखिए एक बता दिए, चार बता दिए थे, दो भी मेरा वर्क हो ही गया था, ओ सॉरी दो नंबर नहीं हो पाया था बाय मिस्टेक, रुकिए रुकिए रुकिए, ये तो अब ऐसे भी बन जाएगा। देखिए साइन थ्री एक्स इंटू कितना है cos four x d x, ये तो और हल्का सवाल जब तीन बोला। देखिए फिर इसमें क्या करते हैं कि हम लोग सॉल्यूशन में दो से गुना और दो से भाग लगाते हैं, वन बटे टू ये हो जाएगा two sine three x into cos four x और डी एक्स, तो एक बटे दो, देखिए पीछे हम फॉर्मूला लिखे हैं two sine A into cos B, अगर साइन रहेगा तो साइन ए प्लस बी होगा three x plus four x, अब बीच में क्या हो जाएगा plus sine A minus B होगा, तो मतलब क्या हो जाएगा कि three x minus four x और इंटू कितना हो जाएगा डी एक्स। इधर मेरे पास इंटीग्रेशन का सिंबल है, एक बटे दो, इसको हम लिखेंगे चार प्लस तीन सात एक्स डी एक्स, बीच में हो जाएगा माइनस साइन एक्स और d x, sine theta sine minus theta sorry sine three x minus x होता है माइनस एक्स, तो साइन माइनस थीटा होता है माइनस साइन थीटा। एक बटे दो हम लोग जानते हैं साइन का क्या होता है माइनस कॉस सेवन एक्स बटे सेवन अब minus minus plus cos x plus c, ये हो गया अब सीक्वेंस में एक दो तीन। अब हम लोग चलते हैं, चार भी हो ही गया, अब क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। ये दिया है कितना कि sine cube x Into cos cube x d x. Important सवाल है, देखिए क्या साइन क्यूब और कितना है कॉस क्यूब, तो हम इसको लिख सकते हैं इस रूप में कि sine x into cos x का होल क्यूब इंटू कितना डी एक्स। अब क्या करते हैं, दो से गुना और दो से भाग लगाते हैं। देखिए इससे क्या बेनिफिट हुआ, two sine A into cos B, sine of two A बटे टू का क्या हो जाएगा whole cube into d x. बगल में हम मेंशन कर देते हैं two sine x into cos x, इसका फॉर्मूला ही होता है साइन ऑफ टू एक्स, तो हम इसको लिख सकते हैं इस तरह से साइन क्यूब टू एक्स, दो दूनी चार दूना कितना हो गया आठ इंटू डी एक्स। तो हम एक बटे आठ को बाहर करते हैं और फॉर्मूला जानते हैं साइन क्यूब एक्स का क्या होता है थ्री साइन एक्स, एक्स के जगह two x minus sine three x, तो तीन दूना कितना होगा सिक्स एक्स, अब बटे कितना हो जाएगा फोर इंटू डी एक्स। ये फॉर्मूला हम मेंशन किए, साइन क्यूब एक्स का थ्री साइन एक्स होता है ना, एक्स के जगह टू एक्स हुआ माइनस है, तो ये हो जाएगा कितना, तो एक बटे बत्तीस बाहर तीन बाहर डायरेक्ट कीजिए, साइन का क्या होता है तो माइनस कॉस टू एक्स बटे two minus minus plus cos six x बटे सिक्स, अब प्लस कितना हो गया सी, ये आपका आंसर हो गया। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं छह नंबर सवाल की ओर। चलिए देखिए छह नंबर जो सवाल है sine x sine two x sine three x है, तो हम लोग क्या किए, इससे पहले जो प्रॉब्लम नंबर हम लोग कितना बनाए थे, प्रॉब्लम नंबर इससे पहले जो तीन नंबर बनाए थे सेम वही है, किसी भी आप दो को रखिएगा एक साथ, दो से गुना दो से भाग, इसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। ये भी सात नंबर सेम है, अभी जस्ट बताएँ। अब एट से थोड़ा सा ये दोनों बनाइएगा, अगर प्रॉब्लम होगा तो कमेंट सेक्शन में आप लिखिएगा कि दिक्कत है। वन माइनस कॉस एक्स बटे वन प्लस कॉस एक्स, देखिए वन माइनस कॉस एक्स का फॉर्मूला ही हम लोग बचपन में ही पढ़े हैं, two sine square x by two और वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला होता है two cos square x by two into d x. चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए two one minus cos x का फॉर्मूला होता है two sine square x by two और वन प्लस कॉस एक्स का होता है two cos square x by two. तो ये दो दो कैंसिल हुआ, तो हम लोग लिख सकते हैं साइन स्क्वायर बटे cos square that is called tan square x by two into कितना हो जाएगा डी एक्स। और अभी जस्ट पढ़ाए थे कि टेन स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं होता है, तो थोड़ा सा हम इसको क्या करते हैं रिप्लेस करते हैं। टेन स्क्वायर को लिखेंगे sec square x by two minus one into क्या लिखेंगे डी एक्स। अब देखिए अगर हम इसको इंडिविजुअली सेपरेट करना चाहते हैं तो ये मेरे पास हो जाएगा sec square x by two into होगा डी एक्स, अब माइनस यहाँ पर क्या हो जाएगा डी एक्स। तो हम लोग जानते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो टेन एक्स बाई टू और एक्स बाई टू से कितना है हाफ, अब माइनस डी एक्स का एक्स प्लस सी, तो आगे दो आ जाएगा, तो ये हो जाएगा two tan x by two minus x plus c. यही आपका क्या हो गया आंसर हो गया। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर एट किए, एक क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं, इंपॉर्टेंट है।
हम लोग दो दो वीडियो लगेगा मैक्सिमम, किसी चैप्टर में एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। ग्यारह टोटल चैप्टर है और कोशिश करेंगे आपको कि बारह से तेरह या मैक्सिमम पंद्रह लेक्चर में आपको जो है हम कंप्लीट कर दें। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कॉस एक्स बटे वन प्लस क्या है? कॉस एक्स तो इसको सबसे बेहतर तरीका से तोड़ने में क्या सबसे अच्छा तरीका है? देखिए नीचे में क्या लिखा है? वन प्लस कॉस एक्स है। तो ऊपर में हम लिख सकते हैं कि one plus cos x minus one अब बटे नीचे में कितना हो जाएगा? तो one plus cos x into d x. देखिए वन वन कैंसिल हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ा। अब हम इसको क्या करते हैं? इंडिविजुअली सेपरेट करते हैं। One plus cos x by one plus cos x into d x minus one by one plus cos x into d x. ये दोनों कैंसिल हो गया। तो इधर तो लिखेंगे हम लोग क्या चीज़? तो डी एक्स माइनस वन बटे वन प्लस कॉस एक्स का फॉर्मूला होता है two cos square x by two into d x. तो ऑब्वियसली हम लिखेंगे इसको क्या लिखेंगे? डी एक्स माइनस एक बटे दो कॉस स्क्वायर ऊपर चल गया तो हो जाएगा sec square x by two into d x. तो हम लोग क्या लिखेंगे? डी एक्स का होगा x minus half, sec square का हो जाएगा टेन एक्स बाई टू बटे हाफ प्लस सी। तो यही आपका आंसर हो गया। तो दो दो आप कटा भी सकते हैं। तो यहाँ तक चलिए हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर कहाँ तक किए? नाइन तक क्लियर किए। नेक्स्ट बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, लिखा है क्या? Sine four x into d x either cos four two x d x रहे या साइन फोर टू एक्स रहे या कॉस स्क्वायर। सभी सवाल को बनाने का, सॉरी कॉस फोर है, सभी प्रॉब्लम को बनाने का एक ही तरीका है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मेरे पास एंगल में क्या है? एक्स है, यहाँ पे टू एक्स है, यहाँ टू एक्स है। देखिए अगर साइन फोर रहे तो साइन फोर को हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का whole square into d x. इसी तरह सिमिलरली कॉस फोर को लिखेंगे कॉस स्क्वायर टू एक्स का होल स्क्वायर। अब देखिए साइन स्क्वायर एक्स को अभी हम लोग जस्ट फार्मूला पढ़े थे कि one minus cos two x बटे टू का whole square into d x. अब दिमाग में चलता होगा कि साइन स्क्वायर एक्स का तो sir one minus cos square x भी होता है। हम क्या बोले, स्क्वायर में दो का ही संभव है, एक साइन का, एक सेक का, एक कॉसेक का, बाकी को ट्रांसफॉर्म करते हैं। अब देखिए जब इसको हम तोड़ेंगे, स्क्वायर करेंगे तो एक बटे दो दुना चार बाहर हो जाएगा। अब हम लोग क्या लिखेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो a square plus b square minus two a b, two into cos two x और होल का क्या हो जाएगा, तो डी एक्स हो जाएगा। A square plus b square minus two a b. एक बटे चार को बाहर करेंगे तो ऑब्वियस है कि वन का स्क्वायर वन होगा। अब देखिए फिर हो गया कॉस स्क्वायर टू एक्स, तो हम लोग कॉस स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला क्या पढ़े हैं, one plus cos two x, तो दो दुना कितना हो जाएगा चार एक्स, लेकिन बाय कितना होगा दो ही, इंटू माइनस क्या हो जाएगा तो two cos two x into d x. जहाँ पे एक्स है, अगर टू एक्स होगा तो जहाँ पे एक्स है वहाँ पे टू हुआ तो टू एक्स है तो फोर एक्स हो जाएगा। अब हम लोग जानते हैं फार्मूला कि कॉस स्क्वायर टू एक्स का अगर फार्मूला होगा तो वन प्लस दो दुना चार एक्स और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा तो टू होगा। अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे, इम्प्लाइज इट एक बटे चार, अब इंटीग्रेट कीजिए तो ये हो जाएगा डी एक्स, टोटल पे इंटीग्रेशन है यहाँ से यहाँ तक डी एक्स प्लस एक बटे दो बाहर, फिर करेंगे तो गुना डी एक्स प्लस एक बटे दो बाहर cos four x d x और माइनस टू बाहर कॉस टू एक्स और डी एक्स। अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे, एक बटे चार डी एक्स का हो जाएगा एक्स, एक बटे दो डी एक्स का होगा एक्स, एक बटे दो कॉस का हो जाएगा साइन फोर एक्स बटे four minus two sine two x बटे टू और प्लस कितना हो जाएगा सी। ये मेरा क्लियर हो गया। अब देखिए एक और प्रॉब्लम हम लोग कर लेते हैं दस के बाद, कोशिश करेंगे कि आपको दो वीडियो में एनी हाउ कंप्लीट कर देंगे। देखिए दस के बाद एक छोटा ऐसा एक ग्यारह नंबर सवाल करते हैं, अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, लगेगा छोटा ऐसा सवाल है। देखिए क्या है, साइन स्क्वायर एक्स बटे, एकदम से इजी सवाल है, one plus cos x into d x. Question number कितना है, एक सॉरी बारह है। देखिए क्या लिखा है, साइन स्क्वायर एक्स, ग्यारह नंबर सवाल जो है ये था, तो हम बोले थे कि अभी इसी ढंग से बना लेंगे सेम प्रोसेस से। अब देखिए साइन स्क्वायर एक्स बटे वन प्लस कॉस एक्स, इसको हम लिख सकते हैं सॉल्यूशन में कि साइन स्क्वायर एक्स को क्या लिखेंगे, one minus cos square x बटे one plus cos x into d x, one minus cos square x लिखें। अब देखिए नेक्स्ट कुछ तो यहाँ पर वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो हम लोग जानते हैं कि A square minus B square formula क्या होता है, A plus B into A minus B, easy एकदम से दे दिया ए माइनस बी, अब बटे क्या लिखेंगे one plus cos x into d x, तो ये दोनों कैंसिल हो गया। अब इंडिविजुअली सेपरेट कीजिए तो क्या हो जाएगा इसका डी एक्स माइनस बोलिए कॉस एक्स डी एक्स, तो हम लोग जानते हैं डी एक्स का एक्स और कॉस का साइन एक्स प्लस सी। तो चलिए हम लोग जो है आज ट्वेल्व नंबर सवाल प्रॉब्लम किए, नेक्स्ट वीडियो जो आपका आएगा तो ये चैप्टर कंप्लीट कर देंगे। तो कम से कम आप कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, आपका इंटीग्रेशन बेहतर ढंग से हो जाएगा। और बीच में हम जो है पार्ट वन भी शुरू करने वाले हैं, थोड़ा सा टाइम का अभाव है, इसके कारण हम कोशिश करेंगे कि बहुत जल्दी ही वॉल्यूम वन भी हम लोग स्टार्ट करें। तो और जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम खुद स्टार लगा देंगे। तो thank you watching the video will support के लिए, तो थैंक यू, और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, धन्यवाद।